मैंने बहुत सारे अच्छे आर्टिस्ट, बहुत सारे अच्छे आर्टिस्ट जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस इंडस्ट्री को दी है, वो घर पे बेकार बैठे बिना काम के, सिर्फ इस चीज़ के लिए कि नहीं यार हम लोग को लगता है कि जलील होंगे, क्यों आजकल के बच्चे आते हैं हमसे पूछते कि क्या किया है तुमने, you know, तो उनको इंसल्टेड फील होता है।
अब आप ओपनली कह रहे हो कि आप auditions के लिए नहीं जाओगे।
नहीं, इतनी भी फिल्म थी ना, कभी हाँ कभी ना, एंड, uh, uh, राजू बन गया जेंटलमैन, हम लोग Friday first show I used to always go with him. हम लोग गेटी गैलेक्सी जाते थे, फिर चंदन जाते थे, फिर, uh, सत्यम जाते थे, uh, टाउन में, तो 3 to 6, 6 to 9, 9 to 12, हम लोग दोनों सारी फिल्में, सारे theatre, till Baazigar, till Darr, till the time he became a superstar. Like I am saying, when I had met last Aamir after Laal Singh Chaddha, when the whole fiasco happened, he was very very down. मेरे डैडी गुजरे तो मैं mehmood अंकल को दिलासा दे रहा था। हाय, मैं हूं Nasirr Khan और मैंने Siddharth से दिल से बातें की, ऐसी ऐसी बातें की है, पता नहीं इसने क्या क्या बातें निकलवाई मुझसे। तो so don't miss it on his YouTube channel the Siddharth Kannan show with me, and subscribe now.
Nasir साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं, मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं। 1995 से एड्स, टीवी, फिल्म सब कुछ कर लिया भाई ने। हाँ,
रेडियो को छोड़ के
डबिंग्स भी किया, Hollywood films into Hindi films, animated film सब किया। Johnny Walker के बेटे भी हैं आप।
जी, और एक्ट्रेस शकीला का नेफ्यू, बाबूजी धीरे चलना, तो my mother was also an actress.
बैकग्राउंड बता रहा हूं सबको, ठीक है? क्या बात,
मेरे जो डैडी के छोटे भाई हैं Waheed Kazi, Vijay Kumar, he was also a hero.
माने पूरा फैमिली स्टार फैमिली है, कूट कूट के भरा हुआ है।
हाँ, डैडी के जो ब्रदर थे टोनी वॉकर, वो प्रोड्यूसर भी थे और actor भी थे।
क्या बात है।
मेरे जो डैडी के जो दूसरे भाई है सलाउद्दीन चाचा, वो डिस्ट्रीब्यूटर थे M P C P C I के उस जमाने में।
हाँ, तो ये होता है ना एक फिल्म का धमाल, डबल धमाल में एक एक नाम एक्सटेंड करते रहते वैसे।
तो पूरा तो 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 आ, आ, आजकल जो एक नया चला तो पूरा का पूरा नेपोटिज्म बैठा है यहाँ पे। <laughs>
तो आप बिंदास बोल रहे हैं, नेपोटिज्म कूट कूट के भरा हुआ है।
मैं जिनका बेटा हूँ मैं उनका बेटा हूँ। जैसे जो लोग देख रहे हैं उनके भी फादर और मदर उसी इंडस्ट्री में होंगे जिसमें वो है, तब है तो है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं।
फिर मैंने देखा एक वीडियो आया मेरे स्क्रीन पे, जहां पे नासिर भाई, जिन्होंने 30 साल बिताई है इंडस्ट्री में, वापस Johnny Walker के बेटे हैं, बंगले में रहते हैं लोखंडवाला अंधेरी वेस्ट में, वो बोलते हैं कि मुझे ऑडिशन के लिए मत बुलाओ, राइट? कमेंट्स मैंने पढ़ा तो किसी ने बोला यार नासिर तेरी औकात क्या है कि तू बोल रहा है कि ऑडिशन के लिए मत बुलाओ, जैसे कि लोग वेट कर रहे हैं कि तुम ऑडिशन के लिए आ रहे हो। फिर किसी ने कहा यार सही है नासिर भाई, हम तुम्हारे साथ हैं, अच्छा है क्योंकि आजकल के ज़माने में ऑडिशंस में गड़बड़ घोटाले बहुत होते हैं। आपको क्या फीडबैक मिला?
देखो, मेरा बचपन से एक ही चीज़ मानना है कि ना प्रोड्यूसर, ना डायरेक्टर, ना सिंगर, ना गाना, ना हीरो, ना हीरो, ना कुछ नहीं, पब्लिक, जनता जो है वो आपको बनाती है, उठाती है और बिठाती है। तो पब्लिक से बढ़कर कोई नहीं है। तो ये जो मेरा वीडियो था ये बेसिकली ये था कि ये सिर्फ मेरे लिए नहीं था कि मैं अपने लिए बोल रहा हूँ, ये मेरे साथ मेरे जो को एक्टर्स हैं जिन्होंने 10 साल, 20 साल, 25 साल, मुझसे जो सीनियर्स हैं, आज उनको भी ऑडिशन के लिए बुलाया जाता है। एंड ऑडिशन के साथ साथ बोलते हैं अपना इंट्रो दो, हेलो मेरा नाम सो एंड सो, मेरी उम्र ये, मेरे प्रोफाइल। यार आप इस आदमी को जब से आप पैदा नहीं होते तब से आप काम करते हुए देख रहे हो, आप क्यों उनको ऐसा बोल रहे हो कि अपना नाम बताओ, अपनी उम्र बताओ, अपनी हाइट बताओ? आप जानते हो ये आदमी कौन है, इतने साल से काम कर चुके हैं। तो ये प्रोसेस के थ्रू उनको क्यों किया जा रहा है? उस चक्कर में ना बहुत सारे अच्छे आर्टिस्ट, बहुत सारे अच्छे आर्टिस्ट जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस इंडस्ट्री को दी है, वो घर पे बेकार बैठे बिना काम के। It's very sad, it's very sad कि सिर्फ इस चीज़ के लिए कि नहीं यार हम लोग को लगता है कि जलील होंगे, क्यों आजकल के बच्चे आते हैं हमसे पूछते कि क्या किया है तुमने, you know, तो उनको इंसल्टेड फील होता है। तो ये जो मेरा वीडियो था, जो ये बात मैंने बोली, ये सिर्फ मेरे लिए नहीं था, ये उन लोगों के लिए भी था कि ऐसे लोगों के लिए एक अलग कैटेगरी होनी चाहिए ना, कि जो 20 साल से काम कर रहा है, क्या अब हमको पता है ये कौन है, ये नरेश कुमार, हाँ पता है नरेश कुमार बहुत फिल्में कर चुका है, वो ये ऐसे रोल अच्छे करता है। तो आप उनको उस रोल के लिए बुलाओ ना, आप उनसे उनका टाइम पूछो, उनका पैसा पूछो, उनको लाइन में बिठाओ, दिन भर बिठाओ सबके साथ, एंड then अरे ये क्या कर रहे हो, अरे कैसे कर रहे हो, ऐसे नहीं होता। It's very disrespectful towards the profession.
आप बेसिकली कह रहे हो जो जाने माने एक्टर्स हैं जो ऑडिशन के लिए आते हैं, no problem in auditioning, but इज्जत से एक स्पेसिफाइड टाइम बोलो कि देखिए आप आ जाइए चार बजे।
हाँ, और उनको वो रिस्पेक्ट दो ना जिसका वो इतनी, इतने साल इंडस्ट्री को दे चुके हैं, तो रिस्पेक्ट देम फॉर दैट कि हाँ आप जी बताइए क्या ये कर रहे हैं सर, आप बताओ, and then you do that, not के मेरा नाम ये है, मैं, मैं ये इतने साल का हूँ, ये मेरे प्रोफाइल है। क्यों? मैं जब आपसे मिलता हूँ सिद्धार्थ, क्या मैं आपसे हमेशा पूछता हूँ हाय सिद्धार्थ बताओ कौन हो आप, हाय मैं Siddharth Kannan, मैं आरजे रह चुका हूँ, मैं वॉइस आर्टिस्ट हूँ, मैं do you say that?
No,
Why? फिर क्यों आप हम एक्टरों से ये बार बार बुलवाते हो कैमरा के अंदर के hi I am Nasir, hi my age is 55, this is my height, this is my this, why? मैंने ये काम किया, मैंने फिल्में की है, क्यों आपको नहीं पता?
पता है ना ऐसा कौन सा कास्टिंग डायरेक्टर है या कोऑर्डिनेटर है जिसके पास Nasirr Khan का नाम, number, address, date of birth या वीडियो नहीं है? तो क्यों बार बार आप मांगते हो? ना सिर्फ मुझसे, हर उस सीनियर actor से जो इतने साल दे चुका है इंडस्ट्री में। हम भी नए थे एक जमाने में, हमने भी एड़ियां घिसी, वो जरूरी है, उसमें आप सीखते हो। लेकिन ये जो एक प्रोसेस अब हो चुका है ना पिछले कुछ सालों से, देखो मुझे कास्टिंग डायरेक्टर से कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अपना काम कर रहे हैं, that is correct. जो प्रोसेस अब हो चुका है कास्टिंग डायरेक्टर के साथ, आज बहुत सारे कोऑर्डिनेटर्स आ गए। अब कास्टिंग डायरेक्टर क्या होता है, कोऑर्डिनेटर क्या होता है, आप बिलीव नहीं करोगे, हमको ऐसे ऐसे कॉल आते हैं, सर ये है, आप ये ऑडिशन शाम को भेज दो। मैं जब देखता हूं मुझे खुद समझ नहीं आता कि मुझे करना क्या है। मैं जब कॉल करता हूं कि भाई ये आपने भेजा है, मुझे करना क्या है, ओ सर आप अपने हिसाब से कर लो ना। अब अगर मुझे अपने हिसाब से करना होता तो मैं डायरेक्ट नहीं करता। आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आप मुझे बताओ ना कि कैसे करना है। एक बहुत सिंपल चीज है, I love you, I love you, I love you, तीनों का मायने अलग है। पहला है कि I love you, Siddharth I love you, he doesn't love you, I love you. दूसरा है I love you, I don't hate you, I don't like you, I love you. और तीसरा है I love you, I don't love her, I don't love, I love you. तो ये कैसे बोलना है मुझे, ये तो एक्सप्लेन करो। जब ये एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे तो मैं तो बोल दूंगा I love you man, I love, तो बोले ये तो गलत बोल रहा है। ही तो says that he loves, he is not supposed to say he loves, he is supposed to say he loves him और he loves her. Emphasis of words, जो ग्रामर होती है,
आपको क्या लगता है कि जो लोग ऑडिशन लेते हैं क्या उनको खुद क्राफ्ट, आपकी एक्टिंग की आर्ट के बारे में समझ है कि नहीं?
नहीं, जीरो है वो।
जीरो है। कहां से आते हैं लोग ऑडिशन लेने वाले?
देखो मैं, मैं फिर से एक ही चीज कहूंगा, मेरे फादर कह, कह, कहा करते थे कि बेटा जिंदगी में ना किसी के मुंह पे लाफा मारना, पेट पे लात नहीं।
हम्म,
आप समझे?
मैं समझा जी।
तो जो आदमी जो कर रहा है वो उसका हक है, वो उसका नसीब है। मैं कोई नहीं होता बोलने वाला कि इसको निकालो, because देने वाला ऊपर वाला है। I am in no position, I should not say के तो वो काम कर रहे हैं, वो मेहनत कर रहे हैं, तो अपनी रिसर्च तो करो, अपना होमवर्क तो करो। आप किस किससे बात करो, कौन है जो आए। एक हमारे बहुत पुराने आर्टिस्ट थे बीरबल जी, गुजर गए, you know, आप उनको पूछते हो, अब बीरबल अंकल तो यार फिफ्टी से काम करते हुए आ रहे थे, बूढ़े हो गए, अब काम नहीं, but he is working, he is still doing that मेहनत एंड that कोशिश। तो मैं वही तो कह रहा हूँ कि मेरे साथ के बहुत सारे एक्टर्स, आप देखो ना, हमने जब नाइन्टीज़ में काम शुरू किया तो मेरे साथ के कितने सारे अच्छे एक्टर्स आज घर बैठे क्यों नहीं दिख रहे टीवी में, वो क्यों नहीं दिख रहे वेब सीरीज में, क्यों नहीं दिख रहे वो फिल्मों में, कहाँ गए?
They are not bad, they were good that time and I am sure अभी एज के साथ, एक्सपीरियंस के साथ वो और बेटर हो गए होंगे। बट कि नहीं यार ऑडिशन नहीं देना यार, फिर वो लोग ऐसा पूछते हैं यार नहीं करना है, उनको खुद को नहीं पता होता क्या करना है। मैं थोड़ा सा black sheep of the family हूँ। मैं जैसे भी आपने कहा कि तीस साल से काम कर रहे हैं, तो मैं तो कहूँगा कि मेरा काम इस इंटरव्यू के बाद शुरू होगा। मैं तो भूल गया जो ये मैंने वीडियो बनाया, जो मैंने कल रील्स बनाई, जो मैंने कल काम किया, मैं भूल चुका, बिकॉज वो बीत चुका। इसके बाद क्या होगा, I am looking at that. मेरा हमेशा पहले से बहुत फ्यूचरिस्टिक और फॉरवर्ड थिंकिंग सोच रही है कि कर लिया। मैं आज भी जब ऑडिशन देता हूं तो मैं कहता हूं मैंने कुछ नहीं किया।
तो जब आपको फोन आता है ऑडिशंस के लिए, आप भी लाइव
<laughs> फोन व्हाट्सएप आता है,
माने
सिटिंग ये है भेज दो आठ बजे के पहले।
माने ऐसा नहीं आता कि डियर नासिर, हेलो नासिर, नहीं,
Hello everyone, hello everyone, hi all. उसका मतलब क्या है? हाय ऑल का मतलब क्या है? तो ये आपने,
माने जिसको मिला मैसेज पहुंच जाओ बस,
तो आपने बल्क में पचास लोगों को भेज दिया कि hi all, we are auditioning for so. मेरे को आया, मुझे आया कि एक आइसक्रीम की ऐड है सर, आप, आप आइसक्रीम खा रहे हो और फुटबॉल आइसक्रीम पर लगता है और आपका रिएक्शन। तो I said okay, but ice cream मेरे पास है नहीं। नहीं तो आप एक्टिंग करो। तो क्या, तो क्या है ये? तो ये जो मैंने किया, अब आपने मुझे सिलेक्ट कर दिया, ओके, तो आपने मेरा क्या हुनर देखा, क्या हुनर देखा क्या आपने मुझे सिलेक्ट किया, और क्या हुनर नहीं देखा कि आपने मुझे रिजेक्ट किया? मुझे उस सवाल का जवाब चाहिए।
और वो दे पाते हैं नहीं।
नहीं, वो तो ये भी नहीं बताता कि आपको मिला है कि नहीं मिला है। सर अट्ठाईस तारीख ब्लॉक कर दो, ऐसा ऐसा है। फिर उनतीस को पता चलता है कि अरे शूट यार कल अट्ठाईस थी, मेरा तो ये शूट होना था, मुझे नहीं मिला। They don't even update you, they don't even inform you. और फिर आपके मैसेज आते रहेंगे, सर आपको आठ बजे के पहले भेजना था, छह बजे आपने भेजा नहीं, तब छह बार फोन करेंगे। तो ये जो प्रोसेस है ना, ये कहीं ना कहीं गड़बड़ा गया है। ये प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन होना चाहिए।
कुछ कास्टिंग डायरेक्टर्स है जो मीडिया सैवी बहुत है, uh, अच्छा काम भी करते हैं आई एम श्योर, जैसे मुकेश छाबरा है, कुछ और नाम है। मैं ऑब्वियसली एक्टर नहीं हूँ तो मैं ऑडिशंस के लिए गया नहीं हूँ because I never wanted to be an actor, so I don't know much कि कौन कास्टिंग एजेंट्स है। ये लोग तो बड़े रिस्पेक्टेड होते हैं मार्केट में, राइट? तो इनके भी जो लोग होते हैं वो ऐसे ही होते हैं?
See, it all comes down from top to down. अब इनके भी असिस्टेंट्स के असिस्टेंट्स के असिस्टेंट्स हैं, and like I am saying, casting director और अब कोऑर्डिनेटर में क्या फर्क रह गया है? बिकॉज फिर वो भी देते थे ना कि यार चार कोऑर्डिनेटर्स को दे दो, तो कोऑर्डिनेटर्स जो हैं वो अपने तरीके से काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं वो बहुत डाइल्यूट हो गया है। मैं वही तो कह रहा हूँ कि इट इज, अब अगर आप बोलोगे कि इसमें क्या सुधार लाना है तो मैं नहीं ला सकता, मैं कैसे लाऊं? बिकॉज हमारी एक्टिंग इंडस्ट्री में इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं, हम वो नहीं ठीक कर पा रहे हैं।
एक्टिंग इंडस्ट्री में क्या प्रॉब्लम है?
कि जो भी प्रॉब्लम्स हैं हर इंडस्ट्री, हर इंडस्ट्री में प्रॉब्लम्स होती हैं, but at the same time I will come back to that, I will come back to that.
अरे बताओ तो, दो तीन बताओ तो। नहीं, specifically I want to know क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, done.
So at the same time, like, uh, in this, so the top casting directors need to put it in check, put it in place कि नहीं यार जो सीनियर एक्टर्स उनका एक अलग कैटेगरी बनाओ, जो इतने साल से काम कर रहे हैं उनका एक अलग कैटेगरी बनाओ, उनका एक अलग कैट-, जो फीमेल्स हैं उनका एक अलग कैटेगरी बनाओ। आप क्यों उस लेडी को जो 50 की है, 60 की है, 65 की है, आप वो माँ के रोल के लिए, दादी के रोल के लिए, ऐड के लिए आप ऑडिशन करते हो? वो दिखती वैसी ही है, 50 वो ऐड कर चुकी है। यू नो, मेरे कितने सारे दोस्त हैं जिन्होंने जिंदगी भर चोर का ही रोल किया है, तो वो लगते ही चोर है। ओके, और फिर बोलते ऑडिशन देखो तो चोर का रोल है।
<laughs>
अब you know, so they also say sir एक ही तो काम करता हूँ मैं चोर का, बार बार बुलाते चोर के ऑडिशन के लिए। <laughs> तो इसमें मैं लगता हूँ क्या पुलिस वाला, मैं लगता हूँ नहीं लगता ना बेचारा, वो वैसा है वो। <laughs> सो,
पैदाइशी चोर दिखता है।
हाँ, तो क्यों देन जस्ट कास्ट ना, सिर्फ बोलो ना कि भाई ये डेट है, ये पैसा है, मंजूरी है तो आ जाओ, खत्म होगी बात।
तो आप भी लाइनों में खड़े रहते हो, प्रॉपर लाइनों में?
ऑफ कोर्स मैं, यस, मैं खड़ा रहता था, बिकॉज देखो 2016 में जब मैंने वापस से काम शुरू किया, 8 9 10 11 12 13 14 में इंडस्ट्री में नहीं था, मैं कोल का बिजनेस कर रहा था अमेरिका में, तो मैं यहाँ पे, मतलब मैं इंडिया में ही था बट, uh, मैं इंडस्ट्री में नहीं था। तो 2007 was the last thing, uh, Zee TV का और सोनी का एक शो था अंबर धरा और हर घर कुछ कहता है, उसके बाद मैंने छोड़ दिया, मैं वो कोल इंडस्ट्री में चला गया। 2008 9 10 11 12 13 14 मैंने वो किया। फिर मैं वापस आया, और जब मैं वापस आया तब बोले कि नहीं भाई अब तो कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं, अब तो क्रिएटिव डायरेक्टर्स हैं, अब तो ये है। मतलब ये, ये कौन है भाई? तो मैंने शुरू से शुरू किया कि ओके, फिर मैं भी एक ऑडिशन करूँगा, मैं भी चीज़, आप करते क्या? मैं कुछ नहीं करता हूँ, पहली बार काम कर रहा हूँ। मैं आज भी अगर आप मेरे, मैं नहीं बोलता कि मैंने ये, मैं, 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 मैंने कुछ नहीं किया, मैं नया हूँ।
पर ये लोग पहचानते हैं आपको जब आप आते हो?
कुछ पहचानते हैं, कुछ नहीं पहचानते, बिकॉज वो यंग है, वो लोग भी 20-22 साल के हैं, 25 साल के हैं, सो नहीं पहचानते, तो मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे उसमें कोई, मेरे लिए आज की तारीख में ना सिद्धार्थ, मेरे लिए सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट पता क्या है?
क्या?
अब जब मैं बाहर कहीं जाता हूँ और यंग लड़के या यंग लड़की मेरे पास, अरे आप रील्स बनाते हो ना, अरे हम आपकी रील्स बड़ी अच्छी लगती है यार, आप एक्टिंग क्यों नहीं करते, आपका नाम क्या है?
मुझे बहुत अच्छा लगता है वो सुन के कि इनको पता ही नहीं, तो इनके लिए मैं नया हूं। मतलब मैं नया हूं तो अभी भी मेरे पास स्कोप है कुछ आगे काम करने का, नहीं तो नहीं, that is the only way of looking at it.
Very good way of looking at it भाई, माने कोई Baggage नहीं है।
Because जिस दिन आप लोगों ने पुराना समझा ना लोगों ने आपको, तो आप ब्लैकबेरी बन जाओगे, घर बैठोगे कि यार ये आउटडेटेड है, ये पुराना, हटाओ यार इसको, खत्म, नहीं चाहिए ये, ये पुराना हो गया, ये पुराना माल है, नहीं चाहिए। कहाँ है ब्लैकबेरी? एक जमाने में सब के भाई ब्लैकबेरी, कहाँ है ब्लैकबेरी? कुछ पुराना माल हो गया। हमको नहीं बनना पुराना माल, हमको नया माल रहना है। तो नया कैसे रहेंगे? जब आप यंग लोगों के साथ कदम से कदम मिला के चलोगे। मैंने जब नया आया था ना, तो मैं अपने सीनियर से सीखता था, यार क्या कर रहे हैं सर, कैसे कर रहे हैं सर, हेल्प करो ना, गाइड करो ना, कि पूरा सीन पढ़ बेटा, तो अपनी लाइन क्यों पढ़ता है, सिर्फ अपनी लाइन क्यों पढ़ रहा है? तो क्योंकि मुझे मेरी लाइन बोलनी है, आपका लाइन नहीं, बट याद करो, पूरा सीन पढ़ो, उससे क्या होगा? उससे आपको पता चलेगा कि मेरे डायलॉग पे क्या रिएक्शन देना है, तो आपका क्लोज कटेगा। अच्छा तो पूरा सीन पढ़ना होता है, अच्छा मेरा तो डायलॉग नहीं थे तो मैंने सीन पढ़ा ही नहीं, तो खड़े हो गए। मैंने बोला कुछ तो कर, हाँ कुछ तो पता ही नहीं क्या करना है, लेकिन पूरा सीन पढ़ लिया, अब खड़े हो गए। क्योंकि क्यों देने वाला असिस्टेंट ऐसी है, हाँ तो तुमने बोला था कि <coughs> तुम घर से चली जाओगी शादी करके <coughs> और फिर ऐसे होता ना, वो actor थोड़ी, वो तो असिस्टेंट है, वो क्यों दे रहा है, उसका काम क्यों देना है, मेरा काम है उस पर रिएक्ट करना। तो अगर मुझे नहीं पता कि सीन क्या है, मैं रिएक्शन क्या दूंगा, अगर मैंने रिएक्शन नहीं दिया तो एडिटर लगाएगा नहीं, अगर मैंने करेक्ट रिएक्शन दिया तो एडिटर मेरा रिएक्शन लगाएगा। एंड मैं, मैं पहले भी ये बात बोल चुका हूं, ये बात मैंने बात की थी keshto mukherjee साहब के बारे में, ओके। बॉम्बे टू गोवा में keshto mukherjee का एक डायलॉग नहीं है। अगर आपको बॉम्बे टू गोवा याद होगी, keshto mukherjee का एक भी डायलॉग नहीं है, सोते रहते पूरी पिक्चर में, बस को धक्का भी मारते तो सोते सोते मारते। आप किसी भी actor को बोलेगा आप पूरी पिक्चर में डायलॉग नहीं है, तो बोलेंगे पागल है क्या, नहीं करने का है। और इस बात पे ठप्पा अभी बॉबी देओल ने लगा दिया है, इस बात पे ठप्पा बॉबी देओल ने लगा दिया है। एनिमल में कहाँ है उसका एक डायलॉग?
और हीरो के पार में आ गए फिल्म में।
ओके, अब आप रणबीर कपूर का रोल निकाल लो, कितने मिनट का रोल है, और बॉबी का रोल निकाल लो, कितने मिनट का रोल। तो कौन कहता है कि जस्ट because मेरा रोल बड़ा है तो मैं ज्यादा इंपैक्ट करूंगा? नहीं, it is a character. What character you playing and with what conviction you are playing. Bobby ने इतनी अच्छी बात कही एंड वो करेक्ट बात है कि मैंने सोचा ही नहीं कि मैं पिक्चर का विलन हूं, मैं तो अपनी फैमिली का हीरो हूं।
उसकी जो थिंकिंग थी टू प्ले दिस रोल कि मैं विलन नहीं हूं भाई, मैं विलन नहीं हूं एनिमल का, मैं अपनी फैमिली का हीरो हूं। मेरे दादाजी जल के मरे इस आदमी के लिए, मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं हीरो हूं, मैं करेक्ट कर रहा हूं। तो उसका कन्विक्शन निकल के आया, तो पब्लिक ने बोली कि वाह यार वाह। ये बहुत फाइन लाइन बात होती है, यू नो। एंड हम घुमा फिरा के इसी ऑडिशन की बात करेंगे तो मैं फिर से बॉबी का एग्जाम्पल यूज करूंगा। ये वही बॉबी देओल जो रेस थ्री में आया था, ये वही बॉबी देओल जो कहता था कि मैं तीन साल से घर पे सो रहा हूँ, मेरे पास काम नहीं है, मैं सब जगह गया, कोई काम नहीं दे रहा, I have no work, I want to work but nobody is giving me work. ये वही बॉबी देओल है अब जो एनिमल में आया है। तो तब से और अब में क्या फर्क हुआ है? सिर्फ एक ही चीज का फर्क हुआ सिद्धार्थ, पब्लिक की डिमांड। जहां टीजर आया एनिमल का और जहां दरवाजा खुल गया उसने बोला खत्म, पब्लिक पागल हो गई, ओह shit Bobby, now people want to see Bobby. अब लाइन लगी, I am so happy for him. ये वही बॉबी जो मेरे साथ आशिक में था, तो सोचो अगर अब आशिक आती,
फट जाती बॉक्स ऑफिस में भाई।
एग्जैक्टली, तो मैं आपका इंटरव्यू कर रहा होता। <laughs> So it's all destiny, it's all किस्मत, it's all how you take it. अगर शायद वो ये सोचता कि नहीं मैं पिक्चर का विलन हूँ, मैं कैसे विलन करूंगा, मैं तो ये, maybe that would have set him in and would have may perform differently. But नहीं, मैं तो हीरो हूँ भाई, मैं अपनी फैमिली का हीरो हूँ, कौन बोला विलन है, मैं हीरो हूँ, तो वो बनाना hero. So it's the same way.
तो अब आप ओपनली कह रहे हो कि आप auditions के लिए नहीं जाओगे।
नहीं, I am doing Heera Mandi, Sanjay Leela Bhansali की हीरा मंडी में मेरा अच्छा रोल है। उन्होंने मुझे कॉल किया कि मैं आपको फर्क,
उन्होंने सामने से फोन किया आपको।
हाँ मैं आपको फ़र्क बताता हूँ। मुझे वहाँ से फ़ोन आया कि हम लोग इसके लिए कास्ट कर रहे हैं, एक शायर का रोल है, तो एक पैराग्राफ है जिसमें बहुत उर्दू है, तो हम वो आपसे सुनना चाहते हैं कि आपकी उर्दू, आपका तलफ़्फ़ुज़ कितना साफ है, आप उतने उर्दू के अल्फाज बोल पाओगे या नहीं, तो can you send us this one scene. I said okay. ये मुझे समझ में आता है बिकॉज ये एक लैंग्वेज बैरियर है, ये एक लैंग्वेज बैरियर है, बहुत सारे लोग नहीं बोल पाते हैं, तो उनको देखना है कि भाई इसकी ज़बान नहीं तो फिर वहीं रीटेक पे रीटेक होते रहेंगे एंड वो कैरेक्टर नहीं आएगा बिकॉज ये मतलब अल्फाज बोल रहा है, जमाना बोल रहा है, ये ज़माना है, यू नो, तो सबका अपना लैंग्वेज का फ़र्क होता है, तो आपकी लैंग्वेज है कि नहीं, तो वो मुझे समझ में आता है, तो मैंने वो करके दिया।
फिर वहाँ से फ़ोन आया चार पाँच दिन में कि हमने संजय सर को दिखाया, संजय सर को बहुत अच्छा लगा, लेकिन संजय सर बोल रहे हैं कि नासिर से पूछो कि ये रोल नहीं, एक और रोल है जो इससे बड़ा है और इससे अच्छा है, क्या वो ये करने को तैयार है क्या? बट उसका जो एज है उस कैरेक्टर का थोड़ा सा ज्यादा है, so is Nasirr comfortable doing that? I said नेकी और पूछ पूछ, who would not want to work with Sanjay Leela Bhansali? लेकिन उस दूसरे रोल के लिए मेरा कोई ऑडिशन नहीं हुआ, उसके लिए मेरा कुछ नहीं हुआ। मैं सिर्फ ऑफिस गया, हमने बंगाली लुक होगा, राजपूत लुक होगा, किस टाइप का लुक होगा, चौधरी टाइप का लुक होगा, मूछ ऐसी होगी, मूछ ऐसी होगी, पगड़ी ऐसी होगी, पगड़ी ऐसी होगी, फेटा होगा, कैसे होगा, यू नो, कुर्ता कैसे होगा, जरी का होगा, सिल्क का होगा, शॉल होगी, कोटी। सो एक लुक टेस्ट हुआ, एक कैरेक्टर कैसे दिखेगा उस पर काम किया गया। इसीलिए वो संजय लीला भंसाली है। इसलिए उनकी फिल्म में जब Siddharth Kannan जो actor नहीं है भी एक्टिंग करेगा तो लोग बोलेंगे वाह Siddharth की एक्टिंग की आपने, बिकॉज वो आपको उस तरीके से प्रेजेंट करेंगे, आपको वो रिस्पेक्ट देंगे, आपको एज अ Siddharth, आपके कैरेक्टर को और आपके प्रोफेशन को। So you will give your heart and soul and your blood to that man कि नहीं यार अब मैं करके दिखाऊंगा, बिकॉज ये आदमी मुझे इतना दे रहा है। अब why in his films actors performances go so high? It's because of this, because he respects the character, the actor and the person. यहां तो पहले जिस आदमी को आप बुलाए हो उसको तो रिस्पेक्ट करो, जो आदमी दस साल पंद्रह साल इंडस्ट्री को दे चुका है।
हेलो मेरे दोस्तों, मेरा अंगार merchandise लॉन्च हो चुका है। अंगार यानी कि fire power from within. T shirts, hoodies, sweatshirts, jumpsuits, bags, mugs सब अवेलेबल है एट अंगार डॉट स्टोर। लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन में भी। So check out the merchandise, purchase it. Price बहुत रीजनेबल है and the clothes are very easy and comfortable to wear. अंगार मचाओ। जब आप लाइनों में खड़े रहते हो तो आपके बगल में नए एक्टर्स भी खड़े रहते हैं, देश के कोने कोने से जो स्ट्रगलर्स भी आते हैं वो सब खड़े रहते हैं।
हाँ, और मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं, पर ऑब्वियसली आप कह रहे हो वो इज्जत की बात कर रहे हो आप, राइट? तो आप कितने दो दो तीन तीन घंटा भी वेट करते हो आप?
हाँ, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज वो एक तरीका है। मुझे प्रॉब्लम इस चीज से है कि अच्छा ओके करना क्या है, आप करो ना, अपने हिसाब से करो। अरे अपने हिसाब से क्या करूं, मैं यहाँ अपने हिसाब से नहीं करने आया हूँ ना मैं।
आप इंसल्टेड फील किए हो? किसी बंदे ने या बंदी ने कुछ कहा आपको ऑडिशन के दौरान?
नहीं नहीं। इंसल्टेड मेरे साथ के जो दूसरे एक्टर्स हैं ना और मेरे से सीनियर्स जो हैं, देखो मेरा क्या है, आई टेल यू, मैं ना सिर्फ इस इंडस्ट्री में एक एक्टर हूँ पिछले तीन दिन से, बट मैं एट द सेम टाइम एक बहुत बड़े लेजेंडरी एक्टर का बेटा हूँ। तो मैंने बचपन से घर में सारी चीज़ें देखी हैं, तो लोगों को बहुत कंफर्टेबल होता है मुझसे आके बात करना, अपनी चीज़ें शेयर करना। तो मैं बहुत सारे सीनियर्स का सुन चुका हूँ, बहुत सारे कंटेम्प्रेरी साथ वाले एक्टरों का सुन चुका हूँ, ना सर नहीं अच्छा लगता है यार, अभी इतना काम करने के बाद हम लोग ऑडिशन जाके दें, अपना नाम बताएं, don't, it's not nice यार, I don't feel like doing. लेकिन फिर अब उनके पास काम नहीं है, you know, and a lot of them उनका यही सोर्स है और वो पंद्रह बीस साल दे चुके हैं, वो घर बैठे हैं। It's not fair, it's not fair to them कि उन्होंने
और ये ह्यूमिलिएशन के चक्कर में घर के बाहर निकलते भी नहीं है लोग।
एग्जैक्टली।
Johnny Walker साहब, one of the greatest comedians of our times, of all times.
मैं तो अभी रील्स में फैला हुआ हूँ
आप तो छा रहे रील्स से, मजा आ रहा है।
because बिकॉज यंग लड़के लड़कियां कर रहे हैं, आप उन भी करेंगे ना। अब मैं उनसे सीख रहा हूँ, मेरे घर के बाहर बनाते हैं, मैं प-, इधर आ भाई, सिखा मुझे कैसे करना है, मैं क्या बनाऊँ, सर आप ऐसा करो, पक्का, हाँ आप करो ना। मैं उनसे टिप्स लेता हूँ, मैं उनसे एडवाइस ले रहा हूँ, बिकॉज उनके दस दस मिलियन मिलियन फॉलोअर्स हैं, सात मिलियन फॉलोअर है, छः मिलियन, आठ मिलियन, आठ मिलियन, मेरे तो मर मर के नाइन्टी फाइव थाउजेंड में थक गया मैं।
Not bad for a starter 95 का।
बट एट मिलियन तो वो तो मेरे से सीनियर हो गया ना, बिकॉज मैं तो अभी छह महीने से कर रहा हूँ, वो तो दस साल से कर रहे हैं।
Good way of looking at it भाई। तो मुझे लगता है और लोगों को भी लगता होगा यार नासिर के लिए तो ऑडिशन करे नहीं करे क्या स्ट्रेस है, राइट? नासिर तो Johnny Walker का बेटा है, बंगले में रहता है,
बार बार बंगले पे क्यों आ रहा है?
क्योंकि यार बंगला बंबई में रखना बड़ी बात है भाई, बहुत कम लोग रखते हैं। shahrukh khan, amitabh bachchan, आप लोग, है ना? तो
Salman और Aamir के पास भी
Salman और Aamir के पास भी नहीं है, राइट? तो, तो जिंदगी आसान रही है
किस महीने में बंगला मेंटेन करने में रोज झाड़ू मारना पड़ता है, पेड़ों को पानी देना पड़ता है, टेरेस साफ करना पड़ता है।
काम के लिए, हाँ? घूम जाता अपने ही बंगले में कि कहाँ रूम कौन सा कहाँ पे है।
नहीं नहीं, आ, उसमें कैसा है, जब, आ, इसका पूरा क्रेडिट मेरे पेरेंट्स को जाता है, बिकॉज जब हम बड़े हो रहे थे, जब तक, अ, डैडी ने कभी ये जाहिर नहीं किया कि तुम Johnny Walker के बेटे हो या तुम, बिकॉज देखो उन्होंने वो दो साल बीएसटी में बस कंडक्टर रहे मुंबई में जब वो आए। उसके पहले वो उस माहिम के मेले में नारेबाजी लगाते थे, रात भर साइकिल चलाते थे, स्लो साइकिल के चैंपियन है मेरे डैडी, साइकिल पे बैठ के चाय बनाते थे, चाय पीते थे, करतब करते थे जिसके उनको पैसे मिलते थे। तो रोड साइड करतब जो करते हैं ना लोग सड़क पे खड़े रह के, तो डैडी ये कर चुके हैं। और उनका ऐसा था कि मैं आज काम करके कमाऊंगा तो कल मुझे खाना मिलेगा, आज अगर मैंने काम नहीं किया तो कल मैं भूखा रहूंगा। तो ये स्ट्रगल ज़िंदगी की वो एक्सपीरियंस कर चुके थे और उनको पता था कि अगर ये चीज़ मैंने अपने बच्चों में नहीं दी बचपन से, तो कल चल के जब ये गिरेंगे, और गिरना होता है, सब गिरते हैं, सबका एक डाउनफॉल होता है, इमोशनली होता है, फिजिकली होता है, फाइनेंशियली होता है, तब ये खड़े नहीं हो पाएंगे। तो बचपन से ये चीज़ हमको स्लोली स्लोली, कुछ भी चाहिए खुद करो, स्कूल जाना बस में जाओ, गाड़ी है, गाड़ी तेरी नहीं है, गाड़ी तुम्हारे स्कूल के लिए नहीं है, दूसरे भी बच्चे बस में जाना बस में जाओ, ऑटो में जाओ, पैदल जाओ, जैसे जाना है जाओ। इसलिए पढ़ाई के बाद हमको अमेरिका भेजा गया। मेरा अमेरिका में जाके सबसे पहला मेरा जॉब, जो मैंने ज़िंदगी में सबसे पहला काम किया, वो शू सेल्समैन था। मैं लोगों को जूते पहनाता था,
मतलब प्रॉपर फिटिंग करवाते थे झुक के।
जब आप जाते हो ना किसी बड़े जूते कंपनी में, तो कैसे आके जूते पहनाता है, लेस वेस सब चीज़, I have to do that.
हाँ।
तो मैंने वहाँ से शुरू किया है as a work. But I will never say कि देखा मैं क्या करता था और अब मैं एक्टर हूँ, नहीं, बिकॉज उसमें भी रिस्पेक्ट है, उसमें भी हलाल की कमाई है, वो चोरी नहीं कर रहा है, किसी का लूट मेहनत कर रहा है। मैंने इसलिए आपसे कहा था, जो आपने पहले एक बात कही थी कि अगर वो कहीं से भी आया, वो ऑडिशन ले रहा है, वो काम कर रहा है। मैं आज भी Siddharth, मेरे बच्चे पच्चीस के हैं, तेईस के हैं, मेरा बेटा बारह का है, मैं आज भी कभी-कभी गाड़ी में हम लोग एसी में बैठे हैं मस्त, और साइड में बस में घचा-घच लोग भरे हैं, और कभी-कभी बोलते ना my God so many people. तो मैं अपने बच्चों को बोलता हूँ कि वो आदमी दिख रहा है जो झोला लगा के घंटी बजा रहा है, ऐसे that is your grandfather, ऐसे मेरे फादर ने किया है। सो डोंट से दिस कि वो लोग कैसे भरे पड़े और हम क्या पता, खुदा ना करे कल को वो बड़ी गाड़ी में हो सकते हैं, आप बस की लाइन में, कुछ कुछ भी हो सकता है, होता है ना, होता है। और मेरे फादर तो देख चुके हैं अपने ज़माने के बड़े बड़े एक्टरों को, बड़े बड़े स्टार्स को, कुछ नहीं, हमने भी देखा है। क्या नाम था, अरे यार बेचारे यहाँ मर गए, अरे यार बेचारे वहाँ फुटपाथ पे, सड़क पे, झोपड़पट्टी में, कैसे, क्यों? इंडस्ट्रीज थी उनके, आ, क्या स्टूडियोज होते थे, बड़ी बड़ी फिल्में बनाई हैं। तो किस्मत कभी भी पलट सकती है।
आपके पिताजी ने अपने फाइनेंसेस अच्छी तरह संभाले थे? क्योंकि मैंने सुना है उस टाइम के एक्टर्स बड़े दिलदार थे, माने लार्जर देन लाइफ था। आज के ज़माने के एक्टर्स, उनके पास लोग हैं समझाने के लिए, इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स है, फाइनेंशियल कंसल्टेंट्स है। तो आपके पिताजी के पास ये लोग थे उनको गाइड करने के लिए, तो और उनको समझ थी या?
नहीं नहीं, मेरे फादर से बड़ा दिलदार कोई था नहीं, मेरे फादर से बड़ा दिलदार कोई था नहीं। डैडी जब भी शूटिंग पे जाते थे तो रोज़ हमारे घर से कम से कम पचास लोगों का खाना जाता था रोज़। हमारे घर में, बांद्रा में जो घर था पेरी रोड में, वहाँ हमारे गैराज में देख होती थी और दस्तरखान होता था और लोग दोपहर को लोग खाना खा के आके जाते थे। इंडस्ट्री के बहुत सारे बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सुपरस्टार लोग मुझे खुद बोल चुके हैं कि एक्टर बनने के पहले हम लोग बंगले पे आके हम लोग देखते थे कि जॉनी Johnny Walker का जैसे भाईजान कभी नहीं होते थे, नूर भाभी होती थी, और हम लोग बेटा तुम्हारे घर से कितनी बार खाना खा के गए हैं। बिकॉज हम स्ट्रगलरों के उसमें ये होता था कि ये खाना नहीं है कि जॉनी साहब के आ जाओ वहाँ खाना मिल जाएगा। कि before I became an actor मैं कितनी बार आपके बंगले पे आप आके खाना खा के गया हूँ, फिर हम एक्टर बने, हम स्टार बने, फिर हमने जॉनी साहब के साथ कितनी सारी फिल्में भी की, फिर दोस्त दोस्ती हो गई।
क्या जॉनी साहब उतने ही फनी थे रियल लाइफ में?
नहीं।
क्योंकि हाँ
नहीं, डैडी बहुत सीरियस थे, वो बहुत सुलझे हुए, समझदार, बहुत फिलोसॉफिकल काइंड ऑफ आदमी थे। ये आपने पैसों की बात कही ना, तो पैसा इज नथिंग, पैसा is nothing. So he used to always say this, जो आपने कहा कि एडवाइज़र थे, क्या था क्या नहीं था, तो ये बात मैं कहूँगा, एंड ये सबके लिए, जितने भी लोग देख रहे हैं, आप लोग के लिए भी है, आप इस बात को सुन के इस बात की गांठ बांध लो। ही यूज्ड टू से कि ज़िंदगी में अपनी ज़रूरतें और अपनी ख्वाहिशों में फ़र्क करना सीखो। अपनी ज़रूरतें और अपनी ख्वाहिशों में फ़र्क करना सीखो, क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी ख्वाहिश को पूरे करने के चक्कर में अपनी ज़रूरतें भी पूरी नहीं कर पाते।
वाह।
सो, आपकी ज़रूरत क्या है? दाल रोटी खाना कपड़ा, एक नॉर्मल हैप्पी लाइफ। ख्वाहिश क्या है? अरे मेरी भी बंगला हो, मेरा भी प्राइवेट जेट में आओ, मेरे पे भी सिक्योरिटी घूमे आए जाए, फ्लैश करे, ये आपकी ख्वाहिश है, वो अच्छी है, वो करो, लेकिन ख्वाहिश के चक्कर में ज़रूरतों को मत भूल जाओ। सबने आईफोन नया वाला, मुझे भी चाहिए आईफोन, मुझे भी चाहिए, मुझे भी ये चाहिए, मुझे भी ये, क्यों? अफोर्ड कर सकते हो तो करो ना। नया शो आपने से, जो मैं आपको पता है एक्टरों की क्या प्रॉब्लम है, नया शो साइन कर लिया, गाड़ी ले ली बड़ी, ईएमआई चढ़ा लिया, फ्लैट ले लिया, ईएमआई चढ़ा लिया, तो अब आप ईएमआई के लिए काम कर रहे हो। क्यों इस दिखावे में, शोबाजी में आप फंस जाते हो? मत फंसो। मैं कितना बोलता हूँ जब मैं यंग एक्टर के साथ काम करता हूँ, मैं कितना उनको बोलता हूँ, ये शो आया है, खत्म हो जाएगा छः महीने में, आठ महीने में, वो लोन तेरा पंद्रह साल तक चलता रहेगा भाई। गाड़ी का लोन सात साल, सात साल रोज आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज देना है किसी और को। क्या प्रॉब्लम है ऑटो में आ रहा है तो? सर अच्छे लगता है ऑटो में आ रहा है तो हम मेन लीड हो गए ना, doesn't look nice, I am coming in auto, I am coming in Indian car है, फैंसी कार, किसको दिखाना है? आप उनको देख रहे हो, आप शाहरुख को देख रहे हो, आप Salman को देख रहे हो, आप दीपिका को देख रहे हो, आप इन एक्टरों को देख रहे हो, आप बोलो कि यार, पर यार वो लोग तीस साल से काम कर रहे हैं, तीस साल से वो लोग सुपरस्टार हैं, उनका लेवल, उनकी जगह, उनकी पोजीशन आसमान के भी ऊपर है। और ऐसा नहीं कि उन्होंने गलतियां नहीं की, उन्होंने भी गलतियां की, बट वो गलती को सुधार के वो लोग आगे बढ़े हैं और वो हमेशा से उस, उस पायदान पे रहे हैं, ऊपर वाले, चाहे वो Aamir हो, चाहे वो Salman हो, चाहे वो शाहरुख हो, चाहे वो रणबीर हो, चाहे वो रणवीर हो, जितने भी सुपरस्टार्स हैं वो एक अलग लेवल पे हैं। हम वहाँ पहुँचने की कोशिश कर सकते हैं, हम वैसा बनने की कोशिश कर सकते हैं। जब हो जाओगे तब बनो ना, अब नहीं बने तो क्यों बन रहे हो? क्यों उनकी तरह आपको एक रेंज रोवर में घूमना है या एक बड़ी सी गाड़ी में घूमना है? उनके लिए कुछ नहीं है वो, because they've made so much money, they've invested so much money, they are brands. आप तो अभी अभी नए आए हो, तो मत उस चक्रव्यूह में मत फंसो, क्योंकि कहाँ है राजेश खन्ना, कहाँ है Dilip Kumar? What happened to the biggest superstars last films? Where are, where are they? Where are they? Not there. Where is Johnny Walker? He was a very big name. Johnny Walker के नाम पे फिल्में ऑल इंडिया क्लोज होती थी, बट Johnny Walker को तब पता था ना, इसलिए जब मैंने काम शुरू किया, डैडी मुझे एक्टर बनना है, तो बोले मैं किसी को बोलूँगा नहीं, तो शायद मैं चाहता भी नहीं कि आप किसी को बोलो।
मैं आपका नाम यूज़ भी नहीं करूँगा, मैं अपने नाम से काम करूँगा। एंड ही टोल्ड मी कि मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तू इसको गलत मायने में ले, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये इंडस्ट्री ऐसी है कि ना कोई बोलेगा नहीं और काम कोई देगा नहीं, तू घूमता रहेगा। तू ये बोलेगा कि तू Johnny Walker का बेटा है तो लोग बोला जा, जा, बैठ बैठ बेटा, क्या चाय कॉफ़ी क्या पिएगा क्या लेगा, वो सब कुछ हो जाएगा। At the end of the day नाप तोल तेरे काम के हिसाब से होगी। फिर आप Johnny Walker के बैठे हो वो डजेंट मेक अ डिफरेंस, आप, आप कितने पानी में हो उस पे होगा। लेकिन अगर तू फेल हो गया तो तू बोलेगा डैडी आपने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, मैं तो इंजीनियर बनना चाहता था, मैं तो ये करना चाहता था, मैं तो अमेरिका में रहना चाहता था, आपने मेरे को यहाँ बोला कि actor बना दिया, मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी आपने। तो ही से कि तेरा सक्सेस और तेरा फेलियर तेरे सर, मैं बाप हूँ, मैं खुदा नहीं हूँ जो तेरी किस्मत बनाऊंगा, मैं गाइड कर सकता हूँ, मैं डिसीजन नहीं लूंगा, डिसीजन तुझे लेना है। मैं बता दूंगा कि यहाँ जाएगा तो ऐसा होगा, यहाँ जाएगा तो ऐसा होगा, यहाँ जाएगा तो ऐसा होगा, चूज करना तुम्हारे ऊपर है। तो मुझे बहुत अर्ली ऑन ये चीज़ें ना समझ में आ गई। एंड इसीलिए जब मैंने काम शुरू किया, मैंने एड्स की, म्यूज़िक वीडियोस किया, फिल्में की, मैं बहुत बड़े बड़े डायरेक्टर के साथ काम किया, अ, राजकुमार संतोषी, उमेश मेहरा, मेहुल कुमार, mehmood, अ, यू नो अपने ज़माने के 2000 के इंदर कुमार, सारे बड़े बड़े डायरेक्टर, बड़े बड़े हीरोज़ के साथ, चाहे वो अजय देवगन हो इन लज्जा, अनिल कपूर है, बॉबी देओल इन आशिक, यू नो फरदीन इन कितने दूर कितने पास, so big directors of that time, big superstars of that time. But what happened?
उनके स्ट्रगल्स देखे आपने?
नहीं,
नहीं देखे जॉनी भाई के, मैंने आपने उनको पीक पे देखा है।
नहीं, मैं सी उनका करियर नाइनटीन अर्ली फिफ्टीज़ में शुरू हुआ, मिड सिक्सटीज़ में डैडी ने छोड़ दिया। डैडी ने एक्टिंग नहीं छोड़ी, डैडी ने इंडस्ट्री छोड़ दी, बिकॉज उनका था कि हो गया। यही चीज़ ही यूज्ड टू से कि जब मैं गरीब था मैं दिन भर काम करता था, दिन रात काम करता था, मेरे पास ना दोस्तों के लिए टाइम, ना घर वालों के लिए टाइम, ना अपने लिए टाइम। जब मैं बहुत बड़ा सुपरस्टार बना, मैं दिन रात काम करता था, तब भी ना घर वालों के लिए टाइम, ना दोस्तों के लिए ना टाइम, ना खुद के लिए टाइम। तो मुझे एक दिन रियलाइज हुआ कि मेरी अमीरी और मेरी गरीबी में फ़र्क क्या है। मैं तब भी गधे की तरह काम करता था, मैं अब भी गधे की तरह काम करता हूँ, तो मैंने क्या पाया?
I didn't achieve anything. मैं तब भी गधे की तरह काम, दिन रात काम करता था। मैं आज भी दिन रात काम कर रहा हूँ। ये आपको तब रियलाइज होगा Siddharth, जब मैं आपको बोलूँगा, और ये बात मुझे डैडी के गुजरने के बाद, जब डैडी 2003 में जब गुजरे, जब मैंने क्या ये सब बातें सुनते थे ना बचपन से, अब आदमी रहा नहीं तो अब आप, अब आप ढूँढने निकलते हो। जब था तो तब आपने, तो मैंने ढूंढना शुरू किया कि डैडी ये क्यों बोलते थे कि मैंने बहुत काम किया। मैंने बोला 1953, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62 में हर साल Johnny Walker की 15 से 18 फिल्में रिलीज हुई है। हर साल 10 साल तक, 10 साल लगातार Johnny Walker की 15 से 18 फिल्में रिलीज हुई है। कभी 15 फिल्म, कभी 18 फिल्म, कभी 17 फिल्म। और ऐसा नहीं है कि Johnny Walker एक या दो सीन के लिए आता था, Johnny Walker पूरी फिल्मों में होता था। Johnny Walker पे गाने फिल्माए गए थे। अगर किशोर कुमार ने सबसे ज़्यादा गाने सुपरस्टार राजेश खन्ना के लिए गाए हैं, तो मोहम्मद रफ़ी ने सबसे ज़्यादा गाने Johnny Walker के लिए गाए हैं। That is the kind of work he has done, that is the volume of work that he has done. So after that time उनको लगा कि मैं तब भी गधे की तरह काम कर रहा था, मैं अब भी गधे की तरह काम कर रहा हूं, तो मेरी अमीरी और मेरी गरीबी में क्या फ़र्क है। उस दिन उन्होंने डिसीजन लिया कि मुझे काम नहीं करना, 60% काम छोड़ दिया। And around that time in 64 Guru Dutt साहब आल्सो पास्ड अवे। तो वो भी उनके लिए एक बहुत पर्सनल और प्रोफेशनल सेटबैक रहा। एंड then he said कि अभी छोड़ ही दो, नहीं करना। तो सेवेंटीज तक आते आते Anand was like his last film, then he quit, then he did Shaan in 1980 and that was full stop. फिर लास्ट उन्होंने चाची 420 जो 1997 में आई थी वो की थी। सो, उनकी भी एक पूरी जर्नी रही है। तो मुझे ना बचपन से बहुत सारी चीज़ें जो जिसे आप कहते हो कि फाइनेंसेस, पैसा, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। मुझे इतना पता है कि मैं उतना बड़ा actor या उतना बड़ा स्टार नहीं हूँ जितने बड़े मेरे फादर थे। तो मुझे पता है, ये दुनिया को पता है, कोई हिडन चीज़ नहीं है, इवन you know it. कहाँ Johnny Walker, कहाँ नासिर। लेकिन जितना सुकून और जितना पीस मेरे फादर को था ना, मेरे सर पे कोई ईएमआई नहीं है, कोई लोन नहीं है, मुझे किसी से ना कुछ लेना है ना कुछ देना है। मैं काम करूं या ना करूं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरे खर्चे वैसे नहीं हैं, मेरी लाइफ, मेरी लाइफस्टाइल वैसी नहीं रही। बच्चे अपना पढ़ लिए, पढ़ के काम भी कर रहे हैं, they are on their own journey, I am on my own journey. और अब तो मेरी नई सोशल मीडिया की जर्नी शुरू हुई है, तो मुझे, मैं, मैं अभी एक यंगस्टर बन गया हूँ, फिर से एक नया कौला माल बन गया।
और एक्साइटमेंट है रील्स, अरे आज, आज क्या बना ऐसे।
हाँ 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 हाँ, मैं आज सोच रहा हूँ आज ट्वेंटी नाइन फेब्रुअरी है, ये तो अब चार साल के बाद आएगा,
हम्म,
ये तो अब चार साल के बाद आएगा, तो आज क्या बनाऊं कि चार साल के बाद <laughs> मेरा वैसा है। So I am enjoying, I am enjoying. And ये जो मेरा वीडियो बना है ना, ये फ्रॉम द हार्ट उसी चीज़ में बना, एंड वो कहीं ना कहीं लोगों से कनेक्ट किया है, बिकॉज बहुत सारे एक्टर ने मुझे फ़ोन किया, बहुत सारे एक्टर ने मुझे मैसेज किया जो नहीं जानते थे उन्होंने भी, और मैं कहीं बाहर जाता हूँ तो आते हैं, हेलो सर हमने आपका वीडियो देखा, आपने बहुत, हमको भी ऐसा लगता है बट हम बोल नहीं पाए, आपने बोल दिया। मुझे कुछ कास्टिंग डायरेक्टर्स के फ़ोन आए जो करते हैं casting, they call me, good you made it Nasir, it's nice, it's, it is something that needed to be called out, it's something that needed to be voiced, कि why senior actors are put through this process. Nineties में एक्टर्स नहीं थे क्या? थे ना, बहुत अच्छे एक्टर्स थे, कहाँ हैं? मुझे तो एक कास्टिंग डायरेक्टर ने ये भी बोला है कुछ साल पहले, मैं आपको क्यों कास्ट करूं?
पूछा ही।
नहीं, मैं जब गया था काम के लिए उसके पास तो ही टोल्ड मी कि मैं आपको क्यों काम दूं, आप एक नॉन एक्टर हो और आप एक अच्छे एक्टर हो, अगर मैं एक बड़ी सी फिल्म में आपको एक अच्छा सा रोल दूंगा तो आप तो अच्छा करोगे ही, तो तारीफ आपकी होगी, मेरा क्या। लेकिन अगर मैं एक नए आदमी को उठा के इस रोल में लेता हूँ जिसने कभी कुछ नहीं किया, कहीं से दिल्ली से, गुड़गांव से, कहीं से उठा के एक नए बंदे को इस रोल में देता हूँ, तो वो भी अच्छा, वो भी तो अच्छा एक्टर है ना। कौन कहता है कि मैं दुनिया का सबसे, मैं ही एक ही एक्टर हूँ, बहुत मेरे से बहुत अच्छे पढ़े हुए हैं। तो अगर मैंने उसको दे दिया, वो भी स्कोर करेगा, वो भी अच्छा करेगा, तो लोग क्या बोलेंगे, यार इसको कास्ट किसने किया, ये एक्टर कमाल का है, इसको कास्ट किसने किया, उसमें मेरी तारीफ होती है। तो मैं कभी भी आप जैसे एक्टर को कास्ट नहीं करूंगा जो नोन है, जो अच्छे हैं, बिकॉज जब आपको काम मिलेगा तो उसमें तारीफ आपकी होगी, हमारी नहीं होगी।
हेलो मेरे दोस्तों, मेरा अंगार merchandise लॉन्च हो चुका है। अंगार यानी कि fire power from within. T shirts, hoodies, sweatshirts, jumpsuits, bags, mugs सब अवेलेबल है एट अंगार डॉट स्टोर। लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन में भी। So check out the merchandise, purchase it. Price बहुत रीजनेबल है and the clothes are very easy and comfortable to wear. अंगार मचाओ। तो आपने किया है दस से बारह फिल्में, बहुत सारे टीवी प्रोजेक्ट्स, aladdin के लिए वॉइस ओवर भी किया है, डबिंग आर्टिस्ट रहे हैं, है, थे, हमेशा रहेंगे।
अब नहीं हूँ, मुझे कोई बुलाता नहीं है।
क्यों? अरे इस वीडियो के बाद हो जाएगा सब, ये वायरल वीडियो में चल रहा है भाई।
<laughs> हाँ तो मैं आपसे कह रहा था Siddharth Kannan जी, वॉइस अभी चेंज कर।
इतना सारा काम हो जाता है यार। ये रेडियो जॉकीज के साथ भी बहुत होता है।
हाँ,
रेडियो वाले जब मिलते हैं नॉर्मल वॉइस है, कैसा भाई ठीक है, जब उनको पता चलता है कि कोई देख रहा है दूर से या सुन रहा है तो कैसे हैं भाई आप, ठीक है कि नहीं, मजा आ रहा है।
लेकिन मेरी जो नेचुरल वॉइस है ना, मुझे aladdin इसीलिए मिला बिकॉज उस टाइम पे इतना कोई डबिंग करता नहीं था, तो Aladdin is a young boy, तो मेरी देखो आवाज़ इतनी, मेरी आज भी आवाज़ थोड़ी सी बॉयिश ही है।
हम्म, मैं नोटिस कर रहा हूँ अभी।
हाँ, मेरी आवाज़ थोड़ी सी बॉयिश है, तो इसलिए मुझे aladdin, अ, और तब भी मैं 30-35 का ही था, मैं तब भी ऐसा नहीं कुछ अठारह सोलह अठारह का था, मैं आज 55 का हूँ तो 20 साल पहले भी मैं 35 का ही था।
हाँ।
<laughs> तो, तो वो चक्कर है। तो जब आप बोलते हो कि 30 साल से काम कर रहा हूँ, तो तब भी मैं 25 का ही था। <laughs> तो ऐसा नहीं।
<laughs> नहीं, पर वाइब तो बॉयिश ही है आपकी अभी भी, विच इज दैट गुड भाई।
<laughs> Oh, oh, oh my God.
अरे मेरी जान। <laughs> तो भाई जिस मुकाम में आप, नहीं नहीं, मैं यही सोच रहा हूं कि जो इंसान इतना टैलेंटेड है वो सॉलिड क्यों नहीं बन पाया इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में, टीवी इंडस्ट्री में, क्यों?
<laughs> ब्लैंक हो गया। हाँ।
जो मुकाम तक जाना चाहिए था आप क्यों नहीं गए?
उसे मेरी गलतियां हैं, मेरी खामियां हैं, मेरी कमियां हैं। बिकॉज जब मैंने काम शुरू किया था, मेरा क्या है ना, मैं काम को सीरियसली करता हूँ, सीरियसली लेता नहीं। फर्क समझ रहे हो आप? अब मैंने सीरियसली लेना शुरू किया है
क्यों पहले नहीं ले रहे थे सीरियसली?
बिकॉज लाइक आई सेड, मैंने बड़े-बड़े एक्टरों को बूढ़ा होते हुए देखा है, जो स्टार थे, सुपरस्टार थे, उठ नहीं पाते तो हम अंकल को, आंटी को उठाते थे, हम उनको सहारा दे के चलाते थे, यू नो, गाड़ी तक छोड़ना, यहाँ तक छोड़ना। सो आई न्यू कि ये जो स्टारडम है, ये शोहरत है, ये नाम है, ये पैसा है, ये एक ही एज तक रहेगा। फिर उसके बाद में आपकी फैमिली, आपके दोस्त, कौन आता है जब आप घर पे अकेले बैठे हो, कौन कंपनी के लिए आता है? हाय Siddharth, how are you, क्या चल रहा है, चलना बैठ के क्रिकेट मैच देखते हैं, बैठ के देख रहे हो। ये, ये, ये लाइफ है। तो मैंने ये सब देखा है। तो पता है कि काम हो रहा है ना, करेंगे ना। I want to enjoy my work and I always enjoyed my work. मैंने <clears throat> बहुत ज़्यादा काम नहीं किया, मैंने कम काम किया है, बट आई बिन लकी कि मैंने अच्छे लोगों के साथ काम किया, तो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। You know, I learn a lot. But because मेरा एटीट्यूड थोड़ा लैक्स था, मैं गो गेटर नहीं था, मैं अग्रेसिव नहीं था, मैं कट कर रहे हैं रोल, कट कर दो, क्या फ़र्क पड़ता है, नहीं मिल रहा नहीं मिल रहा। मैं बड़ा ऐसा था, हो जाएगा, कर लेंगे। इसलिए शायद मुझे वो नहीं मिला जो मुझे मिलना चाहिए था। उसमें किसी और की गलती नहीं है, उसमें गलती मेरी है, कमी मेरी है, खामियां मेरी है। I realise that, I realise it then also कि नासिर अग्रेसिव बन जा, काम कर, काम के लिए लड़, ये कर वो कर, झगड़ा कर। I took it easy, I took it very easy. I don't have any regrets कि यार करना चाहिए था। अगर रिग्रेट होता ना तो मैं कहीं कुड़ रहा होता, सड़ रहा होता और मेरी चेहरे पे मेरी एज नज़र आती। तो आई टुक इट ईजी। मैं अब जाके थोड़ा सीरियस हुआ हूँ, और मैं सीरियस क्यों हुआ हूँ वो भी मैं आपको बताता हूँ। मैं serious thanks to social media हुआ हूँ। मैं सीरियस थैंक्स टू जो लोग मेरे सोशल मीडिया पे कमेंट्स करते हैं, जो बोलते हैं, अच्छा बोलते हैं, बुरा बोलते हैं, मैं उनकी वजह से सीरियस हुआ हूँ। मैं बहुत आ, खुल के और बहुत ऑनेस्टली कह रहा हूँ। जब मैं सोशल मीडिया पे आया था और जब मैं वीडियोस बनाता था तो लोग लिखते थे, अरे कैसे बुढ़े लग रहे हो, मोटा हो गया, भैंस लग रहे हो, सब कुछ लटक रहा है, you know, हमने आपको तब देखा था, तब कितने अच्छे लगते थे, अब कैसे लग रहे हो। तो मैंने रियलाइज़ किया कि शिट यार, नाइन्टी परसेंट लोग ना जो मेरे सोशल मीडिया पे कमेंट करते हैं वो aladdin के बारे में बोलते हैं कि अरे हम aladdin सुनते थे, हमको नहीं पता था कि आपकी आवाज़ है, कुछ बोलते कि पता था। तो जब मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ ना तो मुझे रियलाइज़ होता है कि मैं जब खुद को देखता हूँ मुझे तो ठीक लगता है, बट इनको कुछ ना कुछ मेरे बारे में सही नहीं लगता। इनको लगता है कि मैं मोटा हो गया, इनको लगता है मैं आउट ऑफ शेप हो गया, इनको लगता है मैं बुढ़ा हो गया। तो नहीं, तो मैं ट्रेनिंग करूँगा, मैं डाइटिंग करूँगा, मैं वेट लॉस करूँगा, मैं अच्छा दिखूँगा, मैं बाल कलर करूँगा, मैं खुद को शेव रखूँगा, वेल मेंटेन रखूँगा, ताकि इनको मैं अच्छा लगूँ, मैं प्रेजेंटेबल रखूँ। I can not be unfair to them because ये ये चाहते हैं, ये बिलीव करते हैं कि नासिर बेटर हो सकता है, तो मैं इनके लिए करूँगा। बिकॉज जो बात मैंने शुरू में कही थी यही है। और आज ये लोग बोलते हैं, पीपल से कि sir we want to see you back in film, we want to see you back, and I will come back, not only because I want to, but more so because they want me to, because it is their desire, it is their want. If they want it, people have to listen.
and the producers will have to listen and the director will have to listen because the public is writing on my things. We want you back sir, we want you back, but at the same time sir बुढ़े लग रहे हो सर, मोटे लग रहे हो सर, क्यों अच्छे नहीं लग रहे हो सर, ट्रिम हो जाओ ना, स्लिम हो। तो मैं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ। तो मुझ में जो आप एक एनर्जी देखते हो, जो एक जोश देखते हो, वो यहाँ से आता है। जो लोग मेरे सोशल मीडिया पे लिखते हैं, अच्छा लिखते हैं, बुरा लिखते हैं, मैं उसको बुरे से नहीं लेता, मैं उसको आई डोंट, मैं उसको नेगेटिव वे में नहीं लेता। ये उनका प्यार है जो उनको, यार हम तो देखे थे यार सर आप कितने दुबले थे, आप कितने हैंडसम थे, क्या हो गया आपको? So it is a shock, you are my crush, you are my teenage crush. तो ये क्रश अब क्रैश क्यों हो गया? You know, तो it is their love that I see.
आप कह रहे हो कि आपके पास वो जुनून नहीं था उस समय तोड़ फोड़ करने का, जैसे लोग कहते हैं ना यार मैं आके अंगार मचाऊंगा, अपने इंडस्ट्री में दिखा दूंगा, ये वो नहीं था।
हाँ, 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 मैं अग्रेसिव नहीं था,
अग्रेसिव इसलिए नहीं थी क्योंकि आपको मालूम था बैंक अकाउंट में इतना पड़ा हुआ है
नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, बिकॉज आई नो, बिकॉज Siddharth नहीं, देखो ना भाई, मेरे, मैं फिर से घुमा फिरा के बोलूंगा, इट्स नॉट अबाउट मनी, पैसा तो आएगा जाएगा, सुकून, पीस ऑफ माइंड।
कि बहुत से लोग अग्रेसिव बन जाते हैं उनको सर्वाइवल के लिए। नहीं, पर भाई जिनके पास पैसा नहीं है उनको दो रोटी का भी प्रॉब्लम है और वो कोई छोटे से
और जिनके पास पैसा है उनको भी प्रॉब्लम है, शायद दो रोटी का नहीं है, बट उनको प्रॉब्लम ये है कि डॉक्टर बोलेगा ये दो रोटी मत खाओ, बिकॉज बीमारियां बहुत सारी हो गई है,
पॉइंट दो रोटी मत खा।
दो रोटी मत खाओ।
कभी आपको शौक था मेन लीड बनने के लिए, क्योंकि जिंदगी भर आपने कैरेक्टर रोल्स किए और जो भी किया अच्छा किया है, पर वो था लीड एक्टर
मैं वही कह रहा हूं, अगर, अगर वो होता तो मैं बन जाता, बट मैंने कभी वो उस अपने करियर को लेके मैं वैसा कि नहीं मुझे ये नहीं करना, मुझे तो हीरो बनना है, मुझे हीरो बनना है, मुझे हीरो बनना है, मैं वो फोकस से नहीं आया।
नहीं था। उस जमाने में जब आप काम करते थे ज्यादा,
बड़ी मीन उस जमाने में, तो अभी कुछ दो चार साल पुरानी बात है, बड़ी मीन उस जमाने में,
मैं कह रहा हूँ चल नाइन्टीज की बात करते हैं, when you started, <laughs> ठीक है, <laughs> तो नाइन्टीज में बड़े टेलीविजन में या एक्टिंग में ज्यादा मिलता था कि अब ज्यादा मिलता है?
तो तब स्कूल में था। रेशियो वाइज तब ज़्यादा मिलता था बिकॉज तब पैसे की वैल्यू ज़्यादा थी, और अब because of a lot of things, a lot of budgets have been cut, and, uh, like I'm saying, the system of working has changed a lot. पहले क्या था, uh, आप काम करो आपको महीने के एंड में पैसा मिल जाता था। हम तो जो पर डे का सिस्टम वही था कि आज आपने काम किया, आपको अगर पर डे का पैसा मिल रहा है तो शूटिंग खत-, शूटिंग खत्म होने के बाद हम लोग को पर डे मिल जाता था।
पर डे का मतलब क्या है? आप दिन का काम करो ना, तो अगर आपका दिन का सौ रुपया, दिन खत्म हुआ सौ रुपये लो जाओ, कल फिर आओ दिन खत्म हुआ सौ रुपये लो जाओ। अब कैसा हो गया है, अब नाइन्टी डेज के बाद आपको आ, पैसा मिलता है, तब हमको उसी दिन पैसा मिलता था।
और 90 डेज बाद भी मैंने सुना बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है।
यस, ये ये अच्छ, अच्छी बात आ, मैंने निकाली बिकॉज <laughs>
<laughs> मैंने निकाली, मैं सो, सोच रहा था आपने निकाली, पर ठीक है आपने निकाली। हाँ
बिकॉज मेरे इस वीडियो पे बहुत सारे लोगों ने लिखा है कि क्या एटीट्यूड है इसका, हॉलीवुड में तो बड़े बड़े स्टार्स भी ऑडिशन करते हैं, यू नो, इसको क्या प्रॉब्लम है ऑडिशन करने से। तो सबसे पहले मैं हॉलीवुड के लिए ऑडिशन नहीं कर रहा हूँ, मैं यहीं के लिए ऑडिशन कर रहा हूँ। ओके, नंबर टू, किसी ने लिखा था कि मेरिल स्ट्रीप भी करती है, तो मेरिल स्ट्रीप को पूछो ना, जो हॉलीवुड में ऑडिशन करते हैं, जो बड़े बड़े स्टार्स हैं, उनको पूछो क्या वो अपने घर में ट्राईपॉड पे मोबाइल फ़ोन लगा के ऑडिशन करते हैं और पीछे से नौकर या कोई और क्यू दे रहा है। फैक्ट है। You ask any actor, they will tell you क्या my wife gives the cue, my daughter gives the cue. बेटी का काम है क्यू देना, मोबाइल फ़ोन पकड़ के।
अच्छा, कास्टिंग काउच होता है आपके साथ?
क्या आउच?
कास्टिंग काउच हुआ है कि नहीं कभी कभी था कि ट्राई नहीं किया किसी ने?
नहीं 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 नहीं। See, because I think people know me के इंडस्ट्री से है एंड
पर अभी भी होता है क्या जहाँ पे कास्टिंग डायरेक्टर्स हो या कोऑर्डिनेटर्स हो, जो नए नए बच्चे होते हैं, बोलो चलो कॉफ़ी के लिए आ जाओ, रात को घर आओ कॉफ़ी पीते, ये सब करते हैं क्या आज के?
सी सी देखो, मैं मुझे ना जब नए लोग मिलते हैं, लड़के लड़कियाँ मिलती हैं, मुझे बोलते हैं कि हमको करना है, कैसे करें, क्या करें, तो मैं मैं लोगों को दो तीन चीज़ें बोलता हूँ। मैं उनसे कहता हूँ कि इतने ही प्रोडक्शन हाउसेज हैं, इतने ही प्रोडक्शन हाउसेज हैं, अगर आप गूगल करोगे तो आपको सब प्रोडक्शन हाउस के एड्रेस मिल जाएगी। आप प्रोडक्शन हाउस जाओ, प्रोडक्शन हाउस से पूछो कि आपका इन कास्टिंग डायरेक्टर कौन है, इन हाउस कास्टिंग डायरेक्टर कौन है, उसका नंबर लो, उनको अपने फोटोग्राफ्स भेजो, उनको अपने डिटेल्स भेजो। डोंट के hello I am so and so, I am casting director and come meet me, I will meet you for an ad, for a music video, because आपको नहीं पता कि वो कौन है। एक production house is established production house, they have their in house casting directors, आप उनसे जाके मिलो, पूछो, फाइंड आउट करो, बिकॉज बहुत सारे लूट लूट मार वाले लोग भी बैठे हैं, यू नो, वो जो हर जगह होते हैं। So young actors should know कि they need to go to the proper proper direction to get the work.
Star kid तो आप हो ही, तो Salman Aamir सब आपके बचपन के दोस्त है ना?
They all are my childhood friends, वो सब
आई नो ना, मैंने सुना है। कैसे थे बचपन में यार ये लोग, बताओ ना।
सेम थे, जैसे आज है वैसे ही है, there is no difference.
हाँ, बचपन माने कब, टीनेजर फ्रेंड्स हो या उससे भी पहले?
उससे भी पहले like Aamir's mother and my mother were childhood friends, तो Zeenat aunty and mummy, Zeenat aunty and mummy एक दूसरे को बचपन से जानते थे।
ओह हाँ,
Daddy knew Salim uncle's father, तो सलमान के ग्रैंडफादर जो इंस्पेक्टर थे, तो डैडी उनको जानते थे इंदौर से। तो हम लोग सब बचपन से ही साथ में ही बड़े हुए हैं।
बताओ ना कुछ इंसिडेंसेस यार बचपन वाले, किससे ना मजेदार वाले।
अरे बहुत सारे इंसिडेंसेस हैं, बहुत सारे इंसिडेंसेस हैं। मतलब एक क्रिकेट का बहुत फेमस किस्सा है। तब qayamat se qayamat tak लगी थी और maine pyaar kiya लगने वाली थी, तो हम लोग क्रिकेट मैचेस बहुत खेलते थे। तो we are playing with Aamir's team.
आप कौन सी टीम में थे?
हमारे माइंड ब्लोइंग टीम थी। हमारी टीम का क्या नाम था पता है? कुत्ते इलेवन।
कुत्ते इलेवन।
हाँ
कुत्ते इलेवन वर्सेस Aamir Khan इलेवन।
हाँ, बिकॉज वहां पे जब जाओ ना तो लायन ये दिस एंड फलाना दैट, शूटर सबके इतने बड़े बड़े नाम, हम लोग क्या कुत्ते इलेवन। तो इसे अनाउंसमेंट होता था, आप आ रहे हैं, यू नो जूस है लायन रोरिंग वर्सेस को, ये नाम सही है क्या? क्या ये तो कुत्ते इलेवन, कुत्ते इलेवन, कुत्ते कुत्ते इलेवन, कुत्ते इलेवन। <laughs> तो हम लोग की टीम का नाम था कुत्ते इलेवन। सो आई रिमेम्बर उस टाइम पे Aamir ने सलमान को आउट किया था।
ओ Aamir अच्छे बॉलर थे।
हाँ, Aamir is a good batsman. Aamir ने सलमान को आउट किया था। सो लगा अब मैं इसको आउट करके रहूंगा। <laughs> Then Salman got his catch.
ओ हमारे रिवेंज हो गया।
Salman फिर
पर दोनों के बीच में कंपटीशन था कि नहीं, दिल से बताओ। qayamat se qayamat tak, maine pyaar kiya, साइमल्टेनियसली कमिंग आउट, ये सब होने वाला था।
हाँ, but it was always a healthy competition. Even during Andaz Apna Apna, when I used to go there, there used to be so much fun because Aamir is very prim and proper and Salman चलो ना टेक करो ना यार, खत्म करो ना, let's go home. And I was no no, I have to do this, I have to do that. So वो uh, uh, it was a it was a fun banter between the two of them because उसका काम करने का तरीका अलग है, सलमान का काम करने का तरीका अलग है। They are two different people, but ऐसा नहीं कि दोस्त नहीं है, सब दोस्त हैं, लेकिन एक प्रोफेशनल राइवलरी होती है, एक चीज़ें होती हैं। And I think everybody was young that time. तो एक फेज, लाइक आई सेड, एक फेज़ है जो सबने वो फेज़ किए हैं, सब वो फेज़ से निकल कर आए हैं, गलतियां की हैं, मिस्टेक्स की है। Like even Shahrukh, I knew Shahrukh from the time he came to Bombay. जब वो आया था मैं तब से उसको जानता हूँ। हम लोग कितना मिलते थे, कितना बैठते थे।
कहाँ बैठते थे आप लोग?
At Bandstand, we used to hang around over there. Then he used to come a lot to Salman's house also at that time.
तो आप शाहरुख और
You know.
ये कौन सा टाइम था ये?
See, 80s में तो शाहरुख का जो बंगला है ना, खरीदने के पहले हम लोग सब वहाँ नीचे बैठा करते थे at Bandstand.
कौन आप लोग वाले?
Everybody, all of us, me, my brother, Salman, Arbaaz, all of us used to hang around over there only on that road at Bandstand. Then later when Shah Rukh became a star, when he bought this bungalow, and even when he had come to Mumbai that time, so I have known him, met him then. So I used to play a lot of video games with him at that time. We spent a lot of time together. उसकी जितनी भी फिल्म थी ना, कभी हाँ कभी ना, एंड uh, राजू बन गया जेंटलमैन, हम लोग Friday first show I used to always go with him. हम लोग गेटी गैलेक्सी जाते थे, फिर चंदन जाते थे, फिर, अ, सत्यम जाते थे, अ, टाउन में, तो 3 to 6, 6 to 9, 9 to 12, हम लोग दोनों सारी फिल्में, सारे theatre, till Baazigar, till Darr, till the time he became a superstar.
तो आप और शाहरुख ये सारे टाइम स्लॉट्स पे जाते थे वेरियस थिएटर्स, आप ही दोनों थे।
या, या, टू सी, to see the reaction of the movies कि कैसे क्या हो रहा है।
तो लोग शाहरुख को पहचानते थे कि वो क्वाइटली
नहीं, हम लोग, हम लोग क्वाइटली कि यहाँ देखा थोड़ा 15 मिनट, फिर वहाँ से वहाँ चले गए, गेटी गैलेक्सी चले गए, वहाँ से चंदन चले गए, चंदन से सत्यम टाउन में होता था ना, वर्ली में Satyam, we used to go there to see the movies. And I remember, uh, जब, uh, डर आई थी तब पब्लिक पागल हो गई थी, and I was like shit, ये निकल गया अब, बिकॉज अब पब्लिक पागल हो गई है।
निकला।
And it's the same thing when I meet him also today, the same thing, there is no difference कि ही shahrukh khan, no nothing. We meet normally, casually, आओ मिलो, बच्चे कैसे हैं, घर पे कैसे हैं, क्या है, everything normal. I keep meeting Salman very often. Aamir अभी रिसेंटली मिला था।
आप मुझे बताओ, मुझे और जाने कुछ एक इमोशनल मोमेंट बताओ ना आपके Salman के बीच में, आपके Aamir के बीच में, शाहरुख के बीच में, जो आप जिंदगी भर कहेंगे कैसे लोग हैं, मजा आ गया भाई।
No, like I said, it's been a, it has been a whole journey. It's been a very, very long journey for these people. Like I'm saying, when I had met last Aamir after Laal Singh Chaddha, when the whole fiasco happened, I think he was very, very down. And मैं भी अपनी शूटिंग खत्म करके then we sat down, हम लोग सुबह के 2-3 बजे तक बैठे थे, बातें कर रहे थे. And he had a very open heart to heart conversation with me, you know, कि ऐसा वैसा. And I told him, I said, Aamir, मैंने वही अपने फादर का एग्जाम्पल दिया. I said, वही मैंने एग्जाम्पल दिया कि डैडी को भी ऐसा लगा था एक टाइम के बाद, you know, and he left the industry. So don't take it, but उन्होंने पर्सनली नहीं लिया था. Now I think he's come out of that whole thing, and I'm so happy for him, and I'm so glad for him that he's back to work, he's shooting, he's producing, he's acting. That's what he's meant for. He's great. Aamir Khan is fantastic. He cannot, uh, ठीक है वो हुआ है, he admits it now. अभी recently on the interview said I know what mistakes I made during Laal Singh Chaddha and whatever, but that is the best way to come out. And now he's back, he's shooting, he's starting films, and you know, you're going to see a better, better Aamir Khan.
I am sure यार हर इंसान को, जैसे आपने कहा चैट के दौरान एक फेज आएगा जब आप गिरोगे, फिर आप उठोगे, फिर गिरोगे, फिर उठोगे, वो तो लाइफ भर चलता रहेगा। जब आपको लगा कि आप तोड़ फोड़ करें, फटाक कुछ आता है, बिकॉज गॉड और लाइफ सेज बस यही रहेगा तो ये लाइफ नहीं है, यही रहेगा तभी लाइफ है।
Exactly. हाँ. Yeah. Yes.
तो वो सिखाते ही रहते हैं आपको बीच बीच में।
Yeah. एक रेस्टोरेंट थी जुहू में जो सी फूड के लिए बहुत फेमस थी, ओके, मुझे याद है हम लोग वहाँ डिनर खा रहे थे, Salman भी था। This is I am saying in the late nineties early two thousand, जब उसकी फिल्में फ्लॉप हो रही थी, जब maine pyaar kiya, this movie and that movie, they all were going, एक बात के बाद एक ड्रॉप आया उसका, you know, so we were there and वहाँ पे दो तीन यंग लड़के लड़कियाँ थी एंड दे केम कि अरे ऑटोग्राफ, ए Salman ऑटोग्राफ, ए ऑटोग्राफ, ए छोड़ना FLOP ACTORS का ऑटोग्राफ कहाँ ले रहा है, एंड दे पुल्ड। एंड ऐसा नहीं है कि उसने नहीं सुना, उसने सुना, हम सबने सुना, यू नो। तब तो उसके बर्थडे पे कोई भी नहीं आता, एक फूल नहीं आता था। And now twenty seventh of December the celebration, but Salman did not take that as a negative way ना, Salman took that in a positive way. He came out stronger, he came out better, he came out bigger, and see where he has reached today. It is that determination, determination, it is that drive that has brought him where he is today. It is that drive that got Shah Rukh Khan that no, I will rule, I want to. And he is there, Shah Rukh Khan. You need to have that drive, that hunger. मेरे में नहीं था, उनमें था. They made it. You need to have that drive, but at the same time, they knew. Salman Khan knew, Shah Rukh Khan knew, Aamir Khan knew कि नहीं, ये नहीं, ऐसा नहीं, I don't need. Salman का घर देखो, he's living in a 1 BHK. He's not living in a mansion. He's living. Shah Rukh also bought the mansion after he became Shah Rukh Khan. He was also living in a small house. इतना छोटा सा घर होता था शाहरुख का जब वो नई नई फिल्में करता था, मतलब दरवाजा रखने की भी जगह नहीं थी। इसी घर के पीछे जो उसका पुराना घर था, ये जो बंगला है जिसमें अभी शाहरुख रह रहा है, उसके पीछे जो उसका घर था, इतना सा, ये आपका फिर भी इतना बड़ा, ये जो हॉल है ना, उतना ही छोटा उसका घर था।
हम्म।
यहाँ पे गद्दा था, यहीं पे सोते थे। तो small small house Shah Rukh Khan had for so many years. Then he went to Carter Road and he bought an apartment over there. Again वो भी एक नॉर्मल सा अपार्टमेंट था। ये मैं बात कर रहा हूँ राजू बन गया gentleman and that other movie that he did, you know. So that time he could have afforded, but he did not. He knew कि ये मेरी ख्वाहिश तो ये है, बट ज़रूरत पहले पूरी करूंगा मैं अपनी फैमिली की, अपनी लाइफ की, अपनी चीज़ों की। तो उसने वो मेंटेन किया, you know. He didn't have big fancy cars, he drove around a normal car. जब वो शाहरुख खान बना, then he could afford it and he is living it. तो सीखो ना, मैं तो, मैं यंगस्टर्स को बोलता हूँ इन लोगों से ये सीखो, ये मत बोलो कि वो लेट आता तो मैं भी लेट आऊंगा। कोई सुपरस्टार लेट नहीं आता बॉस, कोई सुपरस्टार लेट नहीं आता। सुपरस्टार अपने टाइम से आता है। जो ये लोग बोलते हैं ना, वो तो तीन बजे आता है, वो तो चार बजे, नहीं, वो अपने टाइम से आता है।
आपके पास एक ही काम है, इसलिए आप बैठे हो नौ बजे से वेट कर रहे हो। वो लोग अलग स्क्रिप्ट रीडिंग कर रहे हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स पढ़ रहे हैं, चीज़ें हो रही हैं उनकी। रात को भी मीटिंग थी, लेट सोए, सुबह लेट उठे हैं, फिर चार लोग आ गए, सर वो आया है, मीटिंग करना है। So they are busy, they are not sitting in the phone, क्या करें आज, क्या करें अब। They are busy, they are constantly busy. कि नौ बजे की शिफ्ट, हाँ तीन बजे पहुँचेंगे बिकॉज दो बजे उससे मीटिंग है, ग्यारह बजे वहाँ जाना है, डबिंग करनी है, अच्छा वो ट्रेलर आया है वो देखना है। They are busy, they are very very busy, twenty four seven they are busy. तो कोई सुपरस्टार लेट नहीं आता, सुपरस्टार अपने टाइम से आता है। अगर आपको नकल करना है तो ये सब चीज़ें मत नकल करो उनकी, उन्होंने जो मेहनत की है उस मेहनत को नकल करो, उन्होंने जो जो चीज़ें गवा के हासिल की है वो नकल करो। दे नो ना how much they have struggled, they know how much they have struggled. Go ask them, they will tell you to achieve that, and they are still working hard. इस एज में see their fitness level, see how good they all are looking, see how hard they all are working, and you are 28 and you are 30, थक गए यार आज बहुत काम किया। वो लोग नहीं थके भाई, 58 59 पे भी नहीं थके वो लोग। वो लोग आज भी लगे हुए हैं, मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। ये चीज़ें सीखो।
अभी अब शाहरुख, Salman, Aamir को फ़ोन करोगे तो बिंदास उठाते हैं अगर जब फ्री हैं तो।
फ्री नहीं भी तो मतलब Salman से मेरी बात होती रहती है। Aamir usually doesn't carry a phone, but yeah whenever I, I like I said, मैं Aamir को काफ़ी टाइम के बाद मिला था। I am again supposed to meet him. तो मतलब I need to go home to meet Zeenat aunty.
और शाहरुख,
Even Shah Rukh, I met him also recently. But yeah, Shah Rukh is very, very busy because he's doing so many things. He's always traveling. He's always, but yeah, whenever I meet him, it's always that moment is only between him and I. We stop and we talk and old times and good times. I'd met him at uh, Aamir's daughter's wedding only uh, recently. So I spoke to him. But then again, there are people, sir photo, sir ye, sir wo. So अब उसमें अगर मैं बोलूं कि यार नहीं ना, because he he is also superstar ना, everybody wants to grab, sir photo चाहिए सर ये, हाँ ना सर, हाँ सर, वो है ना, वो है इतना बड़ा सुपरस्टार है, तो वो उसकी समझ पे नहीं है, वो आपकी समझ पे है कि आप उसको कैसा लेते हो।
जब आपने baghban किया था, बच्चन साहब, हेमा मालिनी जी, मैंने ये भी सुना कि हेमा मालिनी जी को करना नहीं था baghban क्योंकि उनको लगा यार ये कैसे टर्न आउट होगा वगैरह वगैरह।
बड़ी फिल्म बन गई, राइट? पर मैंने सुना जितने भी जो सन इन लॉज हैं या बेटे हैं उनको बहुत गालियां पड़ रही थी रियल लाइफ में भी, आप लोगों की वजह से।
हाँ, अभी पड़ती है। मैं तो कितने लोग बोलते हैं कि baghban में माँ बाप के साथ से नहीं किया इसलिए आज क्या भीख मांग रहा हूँ काम के लिए, कमेंट करते।
ऐसे बोलते हैं अभी भी, क्योंकि इतने इमोशनली इन्वॉल्व हो गए थे फिल्म से।
तो, तो मैं वही कहता हूँ ना कि बिकॉज हम इतने बुरे थे इसलिए पिक्चर इतनी अच्छी थी।
You bad boy.
<laughs>
तो ये होता है उस समय भी, और ज्यादा हुआ होगा ना उस समय ये लोग बोल रहे हैं ये नासिर को देखो साला बच्चन साहब हेमा मालिनी का बुरा बना है ये।
हाँ, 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 हाँ। हम आज भी लोग बोलते हैं ना, आप मेरे वीडियो पे कमेंट्स कर लो, कितने लोग कि तूने कर्मा है बेटा, माँ बाप को छोड़ के कुत्ते लिया था, अब ये तेरा कर्मा है, तो ऐसे लोग बोलते हैं। But again that is their love, I don't take it in a negative way. I feel के because they like you so much, they appreciate you so much कि वो खुल के बोल रहे हैं कि सर क्यों आपके बाल सफ़ेद हो गए, बट दे डोंट रियलाइज। उनको फिर भी लगता है, उनको फिर भी लगता है कि ये 25 साल का ही है।
बिहाइंड द सीन कुछ बताओ ना, क्या हुआ था baghban के टाइम पे?
ओह, like see when I Bachchan साहब यूज्ड टू सिट एंड, uh, मैं उनसे बहुत बातें करता था, बहुत सारी चीज़ें पूछता था, and he used to make his notes, उनके स्क्रिप्ट पे ना वो नोट्स बनाते थे, And I to see that, I said देखो यार amitabh bachchan होमवर्क कर रहा है, नोट्स बना रहा है, और अब अरे कर लेंगे डायलॉग याद है क्या, टेक करना, अरे नहीं भाई नो।
हाँ।
सो ये सब चीज़ें सीखने की होती हैं। He used to come on time, he never used to leave the set, set पे बैठे रहते थे, ऐसे नहीं कि वैन में चले गए, अभी मेरा नहीं मैं जा रहा हूँ वैन में। तो ये सब चीज़ें सीखने की हैं, and that is why he is amitabh bachchan ना, because of these things. Bachchan साहब का भी एक फॉल हुआ है और बच्चन साहब भी राइज करके आए हैं, यू नो। सो वो फॉल होता सबका है, it is the rise that you need to work, uh, around. So I am working around that rise now.
तो आपके घर में Johnny Walker साहब थे ऑब्वियसली, ऑब्वियसली पिताजी हैं। कौन कौन आते थे घर में? गुरुदत्त साहब सब आते थे क्या?
नहीं, सी लाइक आई एम सेइंग, मैं 1969 में पैदा हुआ, गुरुदत्त साहब 1964 में गुजर गए। बट हाँ, उसके पहले आते थे, देव साहब आते थे, दिलीप अंकल बहुत आते थे, नौशाद साहब, रफ़ी साहब, अ, उस ज़माने के जितने भी लोग थे, बिकॉज हमारे यहाँ, अ, सिर्फ, अ, Johnny Walker होते थे, Johnny Walker नहीं होता था।
अच्छा, नहीं होता था?
नहीं।
पापा टी टोटलर थे।
हाँ, अ, वो उन्होंने ना हमारे घर में आज तक कभी किसी ने शराब पी है, ना हमारे घर में, अ, शराब पीना अलाउड है।
आप ही नहीं पीते हो?
नहीं, तो मैं तो कहता हूँ कि मेरे रग रग में Johnny Walker है, तो मैं क्यों पीऊँ?
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात नोट किया जाए भाई।
नोट किया जाए। हाँ,
आ, नाम कैसे मिला उनको ये? I mean I know there is a legendary story, but मैं सुनना चाहता
बिकॉज जिस फिल्म से उनको रिकग्निशन मिला, बाजी, आ, उसमें वो शराबी का रोल था, और बाजी के बाद उन्होंने बहुत सारी फिल्में साइन कर ली थी, तो बाजी में टाइटल में नाम नहीं आया था, तो ये था कि क्या नाम दिया जाए, and he had signed film with Guru Dutt and with Chetan Anand, Navketan films.
हाँ।
तो तब ऑफिस में वो शराबी के लिए फ़ोन आते थे, तो ये था कि भाई तुम वो Johnny Walker नाम रख लो। तो डैडी ने सोचा कि Johnny Walker, जॉनी मतलब कोई भी बोल सकता है, जॉनी जॉनी, बच्चा बूढ़ा, हिंदी में इंग्लिश में जॉनी जॉनी जॉनी, और वॉकर मतलब चलने वाला, तो शायद मैं चल पड़ूँ, तो ठीक है Johnny Walker रख लो। तो फिर उनका नाम टैक्सी ड्राइवर में पहली बार Johnny Walker आया। And he never drank and he was always against these things. तो हम हमारे घर में दावतें होती थी, पार्टीज होती थी, शराब नहीं होती थी, खाना होता था, मुशायरा होते थे, शेर व शायरी होती थी, गज़लें होती थी, कव्वालियाँ होती थी, you know रात रात भर, और सारे इंडस्ट्री के लोग आते थे, मज़े करते थे, और ना कोई पी के आता था because उनको पता था कि जॉनी साहब क्या जाएंगे तो महफिल में मज़ा आएगा, उसका नशा जो है वो शराब के।
तो कौन कौन आते थे? आपने तो कुछ नाम बताया और।
शम्मी कपूर साहब used to come, Dev Anand was there, Rafi साहब, नौशाद साहब, उस ज़मा दिलीप अंकल, उस ज़माने के जितने भी लोग हैं सब आते थे, सब जाते थे। mehmood अंकल कितना आते थे आखिर आखिर में, before Mehmood uncle passed away. तो मतलब mehmood अंकल का तो ऐसा है कि जब मेरे डैडी गुजरे तो मैं mehmood अंकल को दिलासा दे रहा था कि नहीं mehmood अंकल it's okay, ज़िंदगी है, होता है। And I remember he was crying and he told me कि नासिर तेरे लिए सिर्फ तेरा बाप मरा है, जॉनी भाई मेरे लिए क्या थे you don't know. इसे हम जब नए थे, इसे लोग ऊपर वाले के पास जाते हैं, हम भाईजान के पास आते थे, इन्होंने हमको सिखाया, संभाला, बताया, बनाया, इन्होंने सब किया। इसी और तेरा रिश्ता तो उनका सिर्फ 25-30 साल का है, हमारा तो 50 साल का रिश्ता है। तो you have only lost a father, I have lost more than that. And how much Mehmood uncle was crying. And उनके बाद में जब फ़ोन पे भी आते थे ना तो वो रोते थे कि मेरे भाईजान, मेरे भाईजान। तो इन लोगों का रिलेशनशिप ऐसा था यार, ऐसी थी इनकी बॉन्डिंग, ऐसी थी इनकी फीलिंग। Johnny Walker अपने नाम में एक बहुत बड़ा स्टार था, कॉमेडियन था। mehmood अपने नाम में एक बहुत बड़ा स्टार था, कॉमेडियन था। But the love and respect that they had for each other, the feeling that Mehmood uncle had for my father, सोचो ना, मैं बेटा होके मैं उनको दिलासा दे रहा हूँ कि it's okay Mehmood uncle. He told me कि तेरे लिए सिर्फ तेरा बाप मरा है ना सिर्फ, तेरा सिर्फ 25 साल का रिश्ता है उनके साथ, हाँ, तो 50-60 साल का रिश्ता है यार, वेयर is that? सो मैंने ये सब चीज़ें देख के मैं बड़ा हुआ हूँ Siddharth, तो इसलिए मुझे ना ये चीज़ें यहाँ लगती हैं, और इसलिए जो मैंने बात बोली है वो कहीं ना कहीं लोगों को कनेक्ट हुई, लोगों के दिल को कनेक्ट हुई, इसलिए हम यहाँ बैठे हैं। Because whatever I have said in that video, somewhere it has connected in a positive way, not in a negative way.
Of course भाई,
And I hope it brings about a change, not more for me, but जो दूसरे एक्टर्स हैं जो इतना साल दे चुके हैं, some change, somewhere betterment for them, where they feel कि हाँ यार, जो काम मिलना नहीं मिलना एक अलग चीज़ है, लेकिन रिस्पेक्ट मिलना काम के लिए सब रिजेक्ट होता है, जो रिजेक्ट नहीं हुआ वो एक्टर नहीं है।
सब रिजेक्ट होता है, लेकिन रिजेक्शन का भी एक तरीका होता है, वो थोड़ा सा ठीक होना चाहिए। एक कैटेगरी होनी चाहिए, भाई इनको एक अलग कैटेगरी, इनसे ये सब चीज़ें मत पूछो, इनका नाम, नंबर, एज, हाइट वाइट क्या क्या ये मत पूछो, इनसे पूछो ये कैरेक्टर है, आप ये कर पाते हो, हरियाणवी टाइप बोलना है बोल पाओगे, इस टाइप का आप कर पाओगे, तो जो नॉर्मल चीज़ें वो तो नॉर्मल चीज़ें हैं ही ना।
एनीवे, सिड के कांगार रेडी मेरे भाई। Any bad experience with a superstar?
नहीं, nothing, no bad experience any superstar, because like I said वो, uh, सुपरस्टार्स तो हैं ही, बट मैं भी उनको काफ़ी सालों से जानता हूँ, so no nothing bad experience.
Can you call amitabh bachchan on his phone, personal number?
Yes.
उठाते भी है?
See another thing again I learn from Bachchan साहब। बच्चन साहब को जब भी मैसेज करो रिप्लाई करते हैं,
हाँ, वो मैंने भी नोटिस किया है।
करेक्ट। और मैंने ये बात एक मैंने सीखी है कि वो तो amitabh bachchan को कितने मैसेज आते होंगे यार, दिवाली के, ईद के, न्यू ईयर के, वो सबके रिप्लाई कर रहे हैं। हमको तो पचास आते हैं, मुझे छोड़ना, इसको कौन करेगा रे, इसको कौन करेगा रे, कितने मैसेज आ गए, कौन करेगा। उसके बाद I make it a point, अगर कोई मुझे बोल रहा है नासिर भाई ईद मुबारक, मैं रिप्लाई करता हूँ thank you very much, wish you the same to your family.
मैं बाई गॉड कह रहा हूँ दोस्त, मैं किसी को यही कह रहा था, कभी कभार लोग रिप्लाई नहीं करते ना, बोलते बिजी बिजी। बच्चन साहब जब भी मैंने उनको मैसेज किया है प्रॉम्प्टली मैसेज आ गया है, भले ही धन्यवाद हो, थैंक्स हो, ये सब आता है।
आता है।
एंड आई प्रॉमिस यू, मैंने किसी से यही बात कही जो आपने मुझसे कही कि देखो अगर वो सुपरस्टार जिनको करोड़ों मैसेजेस आते होंगे एक एक को रिप्लाई करते हैं, हम लोग रिप्लाई नहीं कर सकते। कभी कभार कुछ कॉर्पोरेट लोग होते हैं यार जिनके लिए हम लोग शोज करते हैं, कभी हम फोन कर देते हैं उनको, दो दिन तीन दिन मैसेज नहीं, बिजी। अरे भाई बच्चन साहब से बिजी कोई नहीं हो सकता इस लाइफ में।
कोई नहीं। तो ये, ये चीज़ें होती है सीखने की। आई लर्न दिस कि अरे यार कि अगर वो कर सकते हैं या वो उन्होंने अपनी टीम को बोला है करने के लिए, पर उन्होंने बोला है तभी तो कर रहे हैं ना।
नहीं, नहीं, एसएमएस वो खुद रिप्लाई करते हैं।
That I know what you're saying, because even I know that I know he's doing, but I'm just telling you that even if a team member is replying, he's to reply करना, and he knows because I've asked him. I said, oh, of course, पढ़ा था मैंने, तो वो, वो है।
और मैं बताऊं, ये भी सोचो कि जिस दिन फोन में एक मैसेज नहीं आएगा तो कैसा चुभेगा ना अपने को।
हाँ,
तो जब ऊपर वाला दोस्त दे रहा है, अक्वेंटेंस दे रहा है, जो मैसेज करे तो रिस्पेक्ट करो ना यार।
एग्जैक्टली, तो आप रिप्लाई करो। जब वो टाइम निकाल के आपको मैसेज कर रहे हैं तो आपका भी फर्ज बनता है उनको रिप्लाई करना।
और जिस दिन मैसेज एक भी नहीं आएगा तब फटेगी ना जो, इसलिए मैं कहता हूँ सबको रिप्लाई करो यार।
एग्जैक्टली, exactly.
But thank you so much भाई कि तुम आए, मजा आ गया।
Thank you, thank you.